हेलो एवरीवन, आज है 22 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil कॉरपोरेशन के बारे में। देखिए 77 रुपीस का शेयर है, आज ढाई परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। बाजार भी आज अच्छे मूड में नहीं था, बाजार में आज गिरावट देखने को मिली है और गिरावट की सबसे बड़ी वजह हुई है दोबारा से रशिया यूक्रेन क्राइसिस। और इसमें अमेरिका का भी भैया अब तो कूद चुका है। अमेरिका के जो राष्ट्रपति है वो यूक्रेन दौरे पर है और जिसकी वजह से रशिया ने भी काफ़ी कड़ी प्रतिक्रिया दी है उसको लेकर कल, जिसकी वजह से बाजार में दोबारा से कहीं ना कहीं इस मामले में तुल पकड़ लिया है कि भैया ग्लोबली सिचुएशन बहुत ज़्यादा टेंस हो सकती है और इवन बढ़ते हुए इंटरेस्ट रेट अगेन एक मामला वो भी है। लेकिन ऑयल कंपनियों के लिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Indian Oil 77 रुपीज़ का शेयर है, ढाई परसेंट की गिरावट आज देखने को मिली है। देखो डिविडेंड के मामले में डेफिनेटली ये बहुत ही अच्छी कंपनी है और हमेशा मौके बनेंगे खरीदारी के जब भी आपको सस्ती कीमत पर मिल रहा हो। देखो जब ये 80 के ऊपर था, मैंने कहा था अभी नहीं, दोबारा जाएगा ये 75 के आसपास जाएगा, उससे नीचे भी जाएगा, तब खरीदारी के मौके बनेंगे। सस्ता हो तब खरीदो, महंगा हो तब पड़ने की जरूरत नहीं है बीच में। और अब नीचे की तरफ जा भी रहा है। कई सारे रीजंस है जो शेयर को आने वाले दौर में थोड़ा सा और तोड़ सकते हैं। उनमें से एक ये रशिया यूक्रेन तो हो ही गया, लेकिन उसके अलावा अगर हम बात करें तो जो ऑयल प्रोडक्शन है वो कम होने वाला है आने वाले दौर में। ओपेक की अगर हम बात करें तो उन्होंने भी कहा है कि वो कम प्रोड्यूस करेंगे। रशिया की भी बात करें तो उन्होंने भी कहा है कि वो भी कम प्रोड्यूस करेंगे। हालांकि हम रशिया से काफ़ी ज़्यादा मंगवा रहे हैं, लेकिन फिर भी ओवरऑल अपना प्रोडक्शन वो भी कट डाउन कर रहे हैं। यहाँ पर देखा जाए तो एक महीने में टूटा ज़रूर है, तकरीबन साढ़े छः परसेंट की गिरावट है। और एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल के अंदर Indian Oil कॉरपोरेशन में ना ही कोई तेज़ी है ना ही कोई गिरावट है। अब देखिए नब्बे रुपए के आसपास था, टूट के पैंसठ पे आया, वापस बहुत बड़ी तेज़ी बनी, वापस अस्सी के ऊपर गया, वापस नीचे गया। सत्तर के नीचे अगर जाए खरीद लो, ये मैं कई बार बोल चुका हूँ, ठीक है। उससे नीचे जाए एवरेज कर लो, ये मैं कई बार बोल चुका हूँ कि देखो डूबने वाली कंपनी नहीं, सरकारी कंपनी है। अगर अपने बुक पर ये बहुत ज़्यादा कर्जा दिखा भी दे, मतलब बहुत ज़्यादा लॉस दिखा भी देंगे तो भी दिक्कत की बात नहीं है। सरकार भैया एडिशनल पैसा डाल देती है बाद में यहाँ पर, लेकिन कंपनी लॉस दिखाती नहीं है ज़्यादा, कंपनी प्रॉफिट ही दिखाएगी आने वाले दौर में भी। भले ही रशिया यूक्रेन क्राइसिस थोड़ा सा रहेगा, इंपैक्ट पड़ेगा जो हमने पहले भी देखा था, दोबारा अगर ऐसा होता है खरीदारी के मौके बनेंगे तब जब ये सस्ता हो जाए। अभी भी थोड़ा सा और करेक्शन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर। लार्ज कैप शेयर है, एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर देखें तो एक करोड़ के आसपास का वॉल्यूम देखने को मिला, मतलब बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। दिसंबर क्वार्टर में 775 करोड़ का मुनाफा कमाया।
और रेवेन्यू भी दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा का ही देखने को मिला। हालांकि इससे पहले के जो दो जो दो क्वार्टर है उसमें लॉस किया था इन्हें, नौ सौ नब्बे करोड़ का लॉस इससे पहले के सितंबर क्वार्टर में रहा ज़रूर था, लेकिन पिछले साल ये छः हज़ार करोड़ सात हज़ार करोड़ तक का प्रॉफिट कर रहे थे क्वार्टरली। आगे भी ऐसा होगा, ठीक है, आगे भी ऐसा होगा, ऐसा नहीं कि नहीं होगा, आगे भी होगा, प्रॉफिट कमाएंगे। ये सरकारी कंपनी है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है इनका, और जनरली नहीं होता सरकारी कंपनियों के। 51.50% की होल्डिंग है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जाहिर सी बात है सरकारी कंपनी में वही होते हैं। और ओएनजीसी 14.20% की बहुत बड़ी होल्डिंग लेकर बैठी हुई है। ओएनजीसी का शेयर अगर आप देखोगे तो डेढ़ सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। आज ये भी थोड़ा बहुत टूटा जरूर था लेकिन वापस से बाउंस बैक कर गया। सेम चीज़ बीपीसीएल के साथ भी हुई थी, टूटा जरूर था, वापस बाउंस बैक कर गया। लेकिन Indian Oil के साथ ऐसा नहीं हुआ, वो टूटा, वो बाउंस बैक नहीं कर पाया। Indian Oil अगर आप आज के दिन का इनका ग्राफ देखोगे तो टूटा था लेकिन बाद में बाउंस बैक नहीं कर पाया, तो टूटा, थोड़ा बहुत को, कोशिश करी लेकिन फिर गिरावट में ही क्लोज हुआ है ये। Indian Oil को लेकर अगर हम देखें तो सरकारी कंपनी ज़रूर है और हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट। देखो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन ज़रूर है, बेहतरीन कंपनी है ये, डिविडेंड से ही पैसा बनेगा, पहली चीज़ मैं बता दूं, लेकिन इस प्राइस पे बाइंग की रिकमेंडेशन नहीं है। सस्ता मिले तो है, और जिस तरीके की जियोपॉलिटिकल सिचुएशन है उसको देखते हुए लगता है कि यार करेक्शन बनता है थोड़ा बहुत यहाँ पर। डिविडेंड की अगर हम बात करें कंपनी के, तो पिछले साल दो बार पे किया था, उससे पहले तीन बार पे किया था। पिछले साल पहले चार रुपए का पे किया, फिर दो रुपये चालीस पैसे, मतलब कुल मिलाकर छह रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड पे किया था। उससे पहले 2021 में पहले तीन रुपए का पे किया, फिर डेढ़ रुपए का किया, फिर पाँच रुपए का, कुल मिलाकर साढ़े नौ रुपए का डिविडेंड। और ये बहुत अच्छी बात है। देखो अगर आपकी बाइंग प्राइस सत्तर रुपये पर हो, पैंसठ पे हो, और अगर आप खरीदारी करते हो, मतलब अगर आपको साल का सात रुपये का भी डिविडेंड मिल जाता है, मतलब दस परसेंट आपका बन गया सिर्फ डिविडेंड से। और लॉन्ग टर्म में ग्रोथ आ जाएगी, ठीक है, लॉन्ग टर्म में शेयर भाग जाएगा, ऐसा नहीं, नहीं कि नहीं भागेगा, लेकिन ये है कि आपको अच्छा रिटर्न मिल जाता है यहाँ से। आप आराम से टेन परसेंट लेकर बैठे हो अगर आपकी बाइंग प्राइस सही लेवल पर है तो, ठीक है, हाँ उससे ज़्यादा भी मिल सकता है। यहाँ पर अगर हम देखें तो रेवेन्यू में एक अच्छी खासी रफ्तार हमने 2022 में देखने को मिली, 2023 में और बड़े रेवेन्यूज हैं इनके, दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा के रेवेन्यू कर रहा है ये। प्रॉफिट अगर हम देखें तो प्रॉफिट भी दो हज़-, पच्चीस हज़ार पाँच सौ करोड़ तक के प्रॉफिट रहे थे 2022 में, उससे पहले भी बीस हज़ार करोड़ के आसपास रहे थे, लेकिन 2023 में पहले दो क्वार्टर में कंपनी ने लॉस किया है। तीसरे क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ है सात सौ पचहत्तर करोड़, लेकिन फिर भी वो कम है। तो जाहिर सी बात है शुरुआती तीन क्वार्टर अच्छे नहीं रहे, लेकिन डेफिनेटली कोई उतनी बड़ी दिक्कत की बात नहीं है, और सरकार से भी थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाती है इनको बीच बीच में, ऐसा कुछ होता है तो।
Indian Oil 4.46 का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी 12.77 है, डिविडेंड यील्ड अगर आप देखोगे तो ज़्यादा है 10.34, बहुत अच्छी बात है ये, और सस्ता भी है अभी इस प्राइस पे, शायद थोड़ा सा और सस्ता मिल सकता है आने वाले दौर में। 63% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। जहां तक बात है शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास होल्डिंग है वो 51.50 है, बड़े म्यूचुअल फंड्स और बड़े फंड हाउसों के पास भी अच्छे खासे क्वांटिटी में है। रिटेल के पास होल्डिंग थोड़ी सी कम है, 4.97 है। अदर पार्टीज के पास 24.84% की होल्डिंग है, जो बड़े बड़े लोग होते हैं यहाँ पर। तो देखो Indian Oil कंपनी अच्छी है, बुरी कंपनी नहीं है, बेहतरीन कंपनी मैं कहूँगा इसको, लेकिन तब जब आपकी बाइंग प्राइस सही लेवल पर हो, ठीक है। अगर आप दो साल बाद भी देखोगे ना तो हो सकता है कि आपको ये 80-90 पर ही ट्रेड करता नजर आ जाए, लेकिन इन दो सालों में हो सकता है कि दो सालों में कुल मिलाकर ये आपको 16-17 रुपए का डिविडेंड भी पे कर चुका हो, और हो सकता है कि आने वाले दौर में दोबारा से बोनस भी देखने को मिल जाए, बीच में दिया भी था इन्होंने, पिछले साल ही दिया था। तो ये सारी पॉसिबिलिटीज है। जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू ही बनेगा, और सरकारी कंपनी, जो भी सरकारी कंपनी अच्छा प्रॉफिट कमाती है वो भारी भरकम डिविडेंड पे करती नजर आएगी, क्योंकि सरकार की तिजोरी भी उसी से भरती है ना, क्योंकि ज़्यादातर क्वांटिटी सरकार के पास ही होती है। तो यहाँ पर मैं कहूँगा खरीदारी करिए, बने रहो, पहली चीज़। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मैं मानता हूं कि नज़र होनी चाहिए आपकी सत्तर, सेवेंटी, सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास। अगर वहां पर Indian Oil का शेयर आपको मिलता है, थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करो, उसके बाद हर पाँच रुपए की गिरावट में थोड़ा थोड़ा खरीदते जाओ लॉन्ग टर्म के लिए। उतनी ज़्यादा दिक्कत मुझे नहीं लगती कि यहाँ पर देखने को मिलेगी। और अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की कि क्या होगा तब तो ऑयल का क्या होगा, देखो अगेन मैं कहूँगा कंपनी ऑयल में भी है, गैस में भी है, ठीक है, लेकिन कल को मतलब जो मार्केट इलेक्ट्रिक की तरफ शिफ्ट हो रहा है तो Indian Oil भी उसमें काफ़ी अग्रेसिवली काम करना शुरू ऑलरेडी कर चुकी है ईवी को लेकर। तो यही कहूँगा इनको भी वक्त नहीं लगेगा चीज़ों को शिफ्ट करने में, काफ़ी बड़ा नेटवर्क है इनका, और डेफिनेटली कंपनी और अच्छा परफॉर्म करेगी आने वाले दौर में। लेकिन हाँ, जो पैसा बनेगा वो सिर्फ डिविडेंड से बनेगा। शेयर प्राइस में तेज़ी अगर थोड़ी भी आएगी तो वापस गिरावट आ जाएगी यहाँ पर। लेकिन अगर आपकी बाइंग प्राइस मान लो कि पैंसठ की हो, साठ की हो, सत्तर की हो, और अगर साल का आपको सात आठ रुपए का भी डिविडेंड मिल जाता है, मतलब आपका बारह तेरह परसेंट का रिटर्न आपका सिर्फ डिविडेंड से बन गया, जो कि कई सारे म्यूचुअल फंड्स भी नहीं दे पाते हैं आजकल तो। तो यही कहूँगा खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है सेवेंटी सेवेंटी टू रुपीज़ के आसपास आपकी नज़र होनी चाहिए इनिशियल बाइंग के लिए। उसके बाद अगर ये रशिया यूक्रेन वाला मामला शायद और ज़्यादा तूल पकड़ता है और शायद थोड़ी सी और गिरावट देखने को मिलती है, तो हर पाँच रुपए की गिरावट में एवरेज कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल वगैरह पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Indian Oil कॉर्पोरेशन के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.